हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल SPG Talks पे। आशा करता हूँ कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, अगर आप एसएससी का किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो सीजीएल हो, CPO हो, CHSL, MTS या स्टेनो, किसी भी ऐसा एग्ज़ाम जिसमें vocabulary आता है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि vocabulary कहाँ से पढ़े और कैसे याद करें कि आप vocabulary भूले नहीं और एग्ज़ाम में कोई भी vocabulary क्वेश्चन है तो आप ज़रूर अटैम्प्ट कर पाएँ। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। 90% ऐसे व्यूअर्स हैं जो हमारे वीडियो देख के चले जाते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते। मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको वीडियो ज़रा सा यूज़फुल लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, vocabulary कहने का मेरा मतलब ये है कि सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, वन वर्ड और स्पेलिंग, ये चारों vocabulary का ही पार्ट है, लेकिन मैं इसमें इडियम्स फ्रेज को भी इंक्लूड कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको इंपॉर्टेंस बताता हूँ कि एसएससी एग्जाम में vocabulary का इंपॉर्टेंस क्या है। अगर आप प्री का एग्जाम लें, चाहे वो सीजीएल हो, CHSL, MTS, steno या CPO, वैसे सीजीएल, CHSL, MTS में तो 25 क्वेश्चन आते हैं इंग्लिश का, तो उसमें 2 क्वेश्चन सिनोनिम्स के होते हैं, 2 क्वेश्चन एंटोनिम्स, 2 वन वर्ड, 2 स्पेलिंग और 2 इडियम फ्रेज, मतलब 10 क्वेश्चन आपका सिर्फ vocabulary रिलेटेड रहता है। आपका टोटल रहता है क्वेश्चन 25, मतलब कि 40% क्वेश्चन आपका सिर्फ वर्ड से है। इसलिए वर्ड आपको याद करना ही पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो जाए, वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और सीजीएल फिर जो मेंस का एग्जाम होता है उसमें भी आपका 30 क्वेश्चन vocabulary रिलेटेड रहते हैं, 30 क्वेश्चन। इसलिए आपके लिए वर्ड याद करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी बन जाता है। बिना वर्ड याद किए आप एसएससी एग्जाम नहीं निकाल सकते हैं। तो चलिए आपको, आपको बताता हूँ कि vocabulary कहाँ से पढ़ें। अगर आप किसी भी टीचर का क्लास ले रहे हैं तो अब वो टीचर ज़रूर vocabulary कराते होंगे। आप सबसे पहले उनको पढ़िए, वो जो जो वर्ड करवा रहे हैं करवा रहे हैं उनको याद कीजिए, वो किसी तरीके से करवा रहे होंगे तो उनको आपको पढ़ना है, ठीक है। अगर आपको उससे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है, आपको लगता है कि मुझे और वर्ड्स चाहिए, तो फिर आप नीतू मैम का बुक से स्टार्ट कर सकते हैं, जो के डी पब्लिकेशन का बुक है। उसमें आपका 700 के लगभग वन वर्ड और फिर 500 के आसपास कुछ वन वर्ड vocabulary दे रखा है। आप उसको सबसे पहले उठाइए बुक के डी पब्लिकेशन का, उसको कंप्लीट कीजिए। उसके बाद फिर एम बी पब्लिकेशन का एक बुक आता है अजय सिंह का, ठीक है। उस बुक में लगभग लगभग 1300 vocabulary दिया हुआ है प्रीवियस ईयर्स का। उसके बाद आप उनको याद करना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। जब एम बी भी हो जाए तो फिर जो रिसेंट एग्जाम हो रखा है, जैसे कि अभी सीजीएल 2021 का फॉर्म आया, तो सीजीएल 2020, CHSL 2020, MTS 2020, ये जितना भी एग्जाम हुए हैं इनमें जो आपको नया vocabulary मिले वो आप फिर अपने vocabulary में ऐड करते जाइए। सबसे पहले आपको नीतू मैम का के डी पब्लिकेशन का vocabulary पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद आपको एम बी का vocabulary पढ़ना है, ठीक है। फिर एम बी का आप जब सेट रिवाइज़ कीजिएगा प्रीवियस ईयर, जैसे 2018 क्वेश्चन, 2017 क्वेश्चन, इस तरह से जब रिवाइज़ कीजिएगा तो उसमें भी आपको नए vocabulary मिलेंगे। जैसे 2017, 2016, इसमें भी आपको नए vocabulary मिलेंगे, तो उन सबको नोट डाउन करके कॉपी में आपको लिखना है, ठीक है। तो एम बी आपका खत्म हो जाएगा इस तरह से। उसके बाद फिर आपका जितना भी लेटेस्ट एग्जाम होता रहेगा उसका vocabulary आपको ऐड करते जाना है। तो बस vocabulary का इतना ही सोर्स आपको रखना है, आपको ज़्यादा vocabulary पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, इतना इनफ होता है। मैंने बस इतना ही पढ़ा है vocabulary, और मैंने इतना ही पढ़ने में मतलब 2500 प्लस vocabulary मैंने मतलब वर्ड मैंने याद कर रखा है। आपका के डी में लगभग लगभग हज़ार बारह सौ वर्ड हो जाएगा, फिर एम बी में लगभग लगभग आपका 1500 से 2000 वर्ड हो जाएगा, और फिर लेटेस्ट आप याद कीजिएगा तो वो भी 200-300 के आसपास आपका हो जाएगा। तो मेन बात है कि याद कैसे करें।
तो दोस्तों इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो है नहीं, आपको उसको याद करना ही पड़ेगा। टीचर लोग बताते हैं तरीके, मैं उन पर विश्वास नहीं करता हूँ क्योंकि उन तरीकों को भी याद रखना पड़ेगा आपको उन वर्ड वर्ड को याद रखने के लिए। सबसे सिंपल बात है, वर्ड को ही राइट याद कर लो, ठीक है। मतलब मेरा पॉइंट ये है कि कुछ कुछ होता है जो आप तरीकों से याद कर सकते हैं, जैसे कि रूट वर्ड से, वो सबसे आप vocabulary कुछ याद कर सकते हैं, निमोनिक से हल्का फुल्का याद कर सकते हैं, लेकिन सारा वोकैब आप कोई ट्रिक से याद नहीं कर सकते हैं, तो आपको याद करना ही होगा, ठीक है। बात करूँ मेरी, तो मैं कैसे याद करता था, तो भैया मैं सुबह उठता था, ठीक है। सुबह उठ के मैं एक घंटा नया बीस वर्ड में नया डेली रटता था, एकदम बढ़िया से, आधा घंटा लगे या एक घंटा लगे, बढ़िया से मैं बीस वर्ड बीस वर्ड रटता था। और फिर मैं तीन दिन का रिवाइज़ करता था, मतलब पिछले तीन दिन, मतलब बीस चालीस साठ, मतलब पिछले तीन दिन का साठ vocabulary वर्ड में रिवाइज़ करता था। और उन साठ में अगर मैं कुछ भूल जाता था फिर मैं उसे दोबारा याद करता था। तो ये साइकिल मेरा चलते रहता था, ठीक है। फिर जब मैं तीन बार रिवाइज़ कर लेता था फिर भी कोई वर्ड याद नहीं होता था मुझे, तो मैं उसे स्टिकी नोट्स पे या फिर किसी पेज पर लिख के रख लेता था, उसे दिन भर में दो तीन बार देखता था। तो इस तरह से मैं याद करता था vocabulary. vocabulary को आपको याद करना ही पड़ेगा, उसको कोई ट्रिक नहीं है कि आप सारा vocabulary कोई ट्रिक से याद कर जाओ, आपको vocabulary याद करना ही पड़ेगा। सबसे एसएससी का सबसे टफेस्ट जो हमको लगता है टास्क की vocabulary याद करना है, बहुत टफ लगता है, लेकिन आप एक बार vocabulary याद कर लिए तो इंग्लिश का आधा टेंशन आपका ख़त्म हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, डेली आपको किसी भी टाइम जो सूटेबल लगे, आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप सोने के बाद जब उठते हैं तब तभी याद कीजिए, क्योंकि उस टाइम दिमाग फ्रेश रहता है, कोई बात दिमाग में चल नहीं रहा होता है। अगर आप शाम के टाइम याद करेंगे तो दिन भर का जो हुआ रहेगा आपका कहानी वो आपको याद आएगा। तो इसलिए आप फ्रेश हो, जब सुबह उठते हैं तो उसी टाइम फ्रेश vocabulary उठाइए, बीस vocabulary नया याद कीजिए और पिछले तीन दिन का रिवाइज़ कीजिए बस। और जो मैंने सोर्स बता के रखा है बस उन्हीं सोर्स को फॉलो कीजिए, इनफ है। मैं मैंने दो हज़ार उन्नीस का सीजल मैंने लिखा रखा है, मैंने मेंस भी निकाल रखा है, मैंने बस इतना ही vocabulary किया था, मैंने कुछ नया vocabulary नहीं पढ़ा था। मैंने के डी पब्लिकेशन, मैंने एम बी और जो एम बी में जो मैंने सेट लगाया था दो हज़ार सोलह सत्ताईस का vocabulary, और मैं अभी दो हज़ार बीस का जितना भी एग्ज़ाम हुआ है उसका मैंने vocabulary याद कर रखा हूँ बस। और इतना ही vocabulary याद कीजिएगा आप तो वह पच्चीस सौ प्लस वोकैब आपको याद हो जाएगा। और आपको डेली ही इसको याद करना पड़ेगा जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए। जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता आपको vocabulary याद करते ही रहना पड़ेगा, डेली रिवीजन। अब जब एक बार सब याद कर लीजिएगा तो फिर आपको रिवाइज़ करना पड़ेगा, रिवाइज़ कीजिएगा, रिवाइज़ कीजिएगा, सारा रिवाइज़ ही करते रहना पड़ेगा। रिवाइज़ कीजिएगा उसमें ही भूलिएगा। अभी मत सोचिए कि आपको एक बार vocabulary याद हो जाएगा, मुझे भी एक बार vocabulary कभी याद नहीं हुआ था, मैंने इतना बार याद किया है vocabulary कि आप पूछ नहीं सकते। और अभी भी मैं डेली vocabulary रिवाइज़ करता हूँ, मैं दिन भर पढ़ूँ या ना पढ़ूँ लेकिन एक घंटा vocabulary मैं ज़रूर रिवाइज़ करता हूँ। इसलिए आपको vocabulary से टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है, सबके साथ यही होता है, किन्हीं को जल्दी एक बार में याद नहीं होता है, बस आपको पढ़ते रहना है, आपको धीरे धीरे अपने आप याद होने लगेगा। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर आपको कोई क्वेश्चन तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप आपको ये वीडियो ज़रा भी यूज़फुल लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।